इस समय गर्मियाँ बहुत ज़्यादा पड़ रही हैं और हमारा अगर सब्ज़ी रोटी खाने का बिल्कुल भी मन नहीं है, घर में कोई भी सब्ज़ी रोटी खाने को तैयार नहीं है, तो आज हम बनाएँगे गेहूँ के आटे की बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी जिसे बच्चे और बड़े सभी मांग मांग कर खाएँगे। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। मैंने यहाँ पर लिया है गुथा हुआ आटा। आप अगर इस रेसिपी को बना रहे हैं तो आप थोड़ा सा आटा गूँथ भी सकते हैं। ये नॉर्मल आटा है, इसमें कोई घी या नमक वगैरह कुछ नहीं पड़ा हुआ है। मैं रात को डिनर में ये रेसिपी बना रही हूँ तो मैंने ये सुबह का जो लंच वाला आटा होता है वो मैंने यहाँ पर ले लिया है। तो यहाँ पर इस आटे को हमें करना क्या है, इसको हमें थोड़ा सा टाइट करना है, क्योंकि फ्रिज में रखा हुआ था और रोटी का आटा है तो रोटी का आटा तो हम सॉफ्ट ही लगाते हैं। मैंने यहाँ पर दो से तीन चम्मच सूखा आटा ले लिया है और उस आटे को हम यहाँ पर बिना पानी के इस आटे में अब्जॉर्ब कर देंगे, जिससे हमारी रेसिपी के लिए हमें परफेक्ट आटा मिल जाएगा। तो इसे अच्छे से हाथों से रगड़ लेना है ताकि बढ़िया सा ये सॉफ्ट हो जाए। उसके बाद हम लेंगे यहाँ पर तिवाई और बेलन, और इसकी हमें करनी क्या है, हमें मीडियम साइज़ की रोटियाँ बनाकर तैयार करनी है। तो आपको यहाँ पर मीडियम साइज़ की लोई कट कर लेनी है और उसके बाद हम सूखा आटा लगाकर यहाँ पर बराबर की सभी रोटियाँ बेलकर तैयार कर लेंगे। ये देखिए, और ये रेसिपी इतनी इजी है, इतनी टेस्टी है कि अगर आपने एक बार इसको बना लिया तो बच्चे भी आपसे हफ्ते में दो तीन बार बोलेंगे कि आप यही बना लो, क्योंकि ये डिनर के लिए मुझे सबसे अच्छी लगती है खाने में। शाम को बहुत ज़्यादा गर्मी होती है और सभी को किचन में जाने की दिक्कत होती है, तो ये रेसिपी 10 मिनट में बनकर पूरी तैयार हो जाएगी और बहुत ही यम्मी लगेगी। तो यहाँ पर मैंने सभी रोटियों को बेल लिया है। अब हम इस तरह से एक स्टिक ले लेंगे और उसमें लगा लेंगे थोड़ा सा तेल। यहाँ पर आप सूखा आटा भी लगा सकते हैं और इस तरह से हमें एक एक रोटी को इसके ऊपर लपेटते जाना है। थोड़ा सा टाइट हाथों से इसको लपेटिएगा ताकि बढ़िया सी लेयर अंदर आए। अब इसको हल्के हाथों से इस तरह से दबा दीजिए ताकि जब हम इस रोल को निकालें और जब हम इसको बॉयल करें तो ये ज़रा सा भी ना खुले। तो यहाँ पर इस तरह से स्टिक को आप पकड़ लीजिए, बहुत ही आसानी से ये रोल निकल कर बाहर आ जाते हैं। ये देखिए कितना बढ़िया सा यहाँ पर रोल बनकर तैयार हो गया है। और इसी तरह के हमें सारे रोल यहाँ पर रेडी कर लेने हैं। तब तक मैंने साइड में पानी गर्म होने के लिए रख दिया था ताकि पानी भी अच्छे से बॉयल हो जाए और यहाँ पर हमारे ये रोल भी तैयार हो जाएं। तो यहाँ पर आपको शायद पहला रोल निकालने में थोड़ी सी दिक्कत हो, लेकिन जब आप बाकी के रोल निकालेंगे तो वो बहुत ही आसानी से निकल आते हैं, ज़रा सी भी दिक्कत नहीं होती है। बस आप हल्के से इसको दबा दीजिएगा और ये देखिए कितनी आसानी से निकल कर आ गया है रोल बाहर। तो मैंने इसी तरह से सभी रोल पहले तैयार कर लिए हैं।
ये देखिए तो सारे तैयार हो गए। अब यहाँ पर कढ़ाई में मैंने ले लिया है पानी, आप किसी भी बड़े बर्तन में ले सकते हैं। और ये पानी में हमें करना क्या है, यहाँ पर मिला देना है थोड़ा सा नमक। नमक से क्या होगा, जो आटा है वो हल्का सा नमकीन हो जाएगा, जो रेसिपी बनेगी वो अच्छी बनेगी। थोड़ा सा तेल मिला दिया है ताकि जो रोल है वो आपस में चिपके नहीं। जब पानी अच्छे से बॉयल होने लगे उसके बाद यहाँ पर एक एक करके ये सारे रोल डाल दीजिए। एक भी रोल ना तो खुलते हैं और ना ही ये ख़राब होते हैं, ये बहुत ही आसानी से बॉयल हो जाते हैं। आपको पाँच मिनट भी नहीं लगेगा, ये तैरकर पानी में ऊपर आ जाएँगे। ये देखिए, और हमें देखना कैसे है, जब ये शाइनिंग सी आ जाए ना आटे में, चमकने लगे और रोल ऊपर तैर कर आ जाए तो आप समझ लीजिए कि ये अच्छे से अंदर तक पक गए हैं। अब आप किसी भी चमटे वगैरह की सहायता से इनको इस तरह से प्लेट में निकाल कर रख लीजिए। तो यहाँ पर मैंने प्लेट में निकाल दिए हैं और इनको मैं हल्का सा ठंडा हो जाने दूँगी और उसके बाद कट करूँगी। तब तक मैं यहाँ पर आगे की तैयारी कर लेती हूँ। तो मैंने पैन में थोड़ा सा तेल ले लिया है और जैसे ही तेल यहाँ पर गर्म होगा, मैंने डाला है लहसुन। तीन से चार कलियाँ इस तरह से लंबी स्लाइस में कट कर ली हैं। और लहसुन जब हल्का सा पकने लगेगा तो यहाँ पर हम हरी मिर्ची डाल देंगे। इन सभी चीज़ों को हमें अच्छे से पकाते जाना है। मैंने दो प्याज लिए हैं मीडियम साइज़ के, उन्हें भी लंबे स्लाइस में कट करके डाल दिया है। साथ में मैं यहाँ पर ले रही हूँ शिमला मिर्च। सब्जियाँ आपकी जो भी फेवरेट हों, आप सारी सब्जियाँ यहाँ पर मिला सकते हैं। मैंने हरी वाली शिमला मिर्च ली है, लाल शिमला मिर्च और टमाटर के अंदर का जूस हटा दिया था, ऊपर का हिस्सा मैंने यहाँ पर कट करके ले लिया है। अब यहाँ पर हम थोड़े से सॉस डाल देंगे। सॉस वगैरह बच्चों को अच्छे लगते हैं, बहुत ज़्यादा नहीं डाल रही हूँ मैं यहाँ पर। एक एक चम्मच मैंने चिली सॉस, टोमेटो सॉस और साथ में सोया सॉस डाल दिया है। इससे हमारी जो ये सब्जियों की स्टफिंग बन रही है ये बहुत अच्छी लगती है खाने में और बच्चों को थोड़ा सा ना चाइनीज़ वाला टेस्ट भी आ जाता है। तो ये हेल्दी चाइनीज़ हम बच्चों के लिए बना रहे हैं। थोड़ी सी चिली फ्लेक्स, थोड़ा सा ऑरिगेनो डाल दीजिए अगर आपके पास है, और नहीं है तो फिर आप यहाँ पर सिर्फ सॉस वगैरह डालकर सब्जियों में चाट मसाला डाल सकते हैं, नींबू का रस डाल दीजिए। तो मैंने यहाँ पर नींबू का रस लिया है, एक नींबू का रस निकाल लिया है और उसके बीज को हम हटा देंगे। इससे ना बहुत अच्छा टेंगी सा एक खट्टा सा टेस्ट आ जाएगा। और क्योंकि गेहूं का आटा है, गेहूं के आटे में ऐसा कोई अपना टेस्ट नहीं होता है, इसको हम टेस्टी बनाते हैं। तो यहाँ पर ये देखिए कितनी आसानी से ये रोल हमारे कट रहे हैं। तो आप इनको बहुत पतले पतले स्लाइस में भी कट कर सकते हो और हल्के से जैसे मैं स्लाइसेस कट कर रही हूँ इस तरह से भी कर सकते हो।
ये देखिए, और इनके अंदर जो लेयर होती है वो बहुत अच्छी लगती है। ऐसा भी टेस्ट नहीं आता है कि हम आटा खा रहे हैं। या तो आप इसको ये कह लीजिए कि ये इंडियन, या मतलब ये इंडियन चाउमीन है। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यम्मी, बहुत अच्छी लगती है खाने में और बच्चों को ख़ास तौर से बहुत पसंद आती है। तो मैंने यहाँ पर इन सभी को डाल दिया है और अच्छे से यहाँ पर इनको मिक्स कर देंगे सभी सब्जियों और सॉस के साथ। तो ये देखिए, देखने में जितनी अच्छी लग रही है उतनी ही अच्छी यहाँ पर खुशबू आ रही है और साथ ही खाने में तो बहुत ही टेस्टी और लाजवाब थी। तो यहाँ पर सबसे पहले छोटी वाली गुड़िया रानी के लिए निकाल देते हैं, क्योंकि बच्चे वेट करते हैं कि कोई अच्छी चीज़ बन रही है तो फटाफट से बने और हम खाएँ। तो अगर आपको ये गुथे हुए आटे की रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा रेसिपी को, साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके प्लीज़ बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। मैंने अपने चैनल पर और भी इस तरह के नाश्ते डाले हैं, मैं रोज़ शाम को छः बजे वीडियो डालती हूँ, तो आप वहाँ पर जाकर देख सकते हैं। एंजॉय कीजिए।